जय श्री राधे। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि SIDHASANA को कैसे लगाया जा सकता है और इसके क्या लाभ हैं, क्या इसकी उपलब्धियां हैं। तो SIDHASANA एक बहुत ही उपयोगी आसन है। जिन लोगों को पद्मासन लगाना नहीं आता और पद्मासन में लंबे समय तक नहीं बैठ सकते, जिनके घुटने में दर्द है, जिनके हिप ओपनिंग ढंग से नहीं है, जिनकी मसल्स हिप की अच्छे से ओपन नहीं है, तो उनको पद्मासन में बैठने में तकलीफ होती है। तो SIDHASANA थोड़ा सरल है और ज़्यादा अच्छे से सीखा जा सकता है और उसमें ज़्यादा लंबे समय तक बैठा भी जा सकता है। तो प्रारंभिक लेवल पे सीखेंगे और दूसरे लेवल पे भी जाएंगे, जिससे कि हम SIDHASANA को पूर्ण रूप से लगा सकें। ठीक है, तो SIDHASANA को सिंपल तरीके से लगाने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि आप बद्धकोण में जैसे आप बैठते हैं इस तरीके से, तो अपने उल्टे पैर को, उल्टे पैर की एड़ी को अपने अनस, जो कि आपकी लिंग और जो मल द्वार का जो क्षेत्र है उसके बीच में एक हिस्सा है छोटा सा, ठीक है, उसके ऊपर अपनी एड़ी को टिका देंगे हल्का सा। जब आप अपनी आप अपनी बैक को लूज रखेंगे तो वहाँ कोई प्रेशर नहीं दिखेगा। जैसे ही आप स्पाइन को स्ट्रेट करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको प्रेशर फील होने लग जाएगा वहाँ पर कि आपके वो द्वार बंद हो गया है और वहाँ पर प्रेशर है। ठीक है, और प्रारंभिक लेवल पे आप इसको ऐसे ही कर सकते हैं जिससे कि आपको अनईजी ना हो। अपने सीधे पैर की एड़ी को अपने उल्टे पैर की एड़ी के बिल्कुल आगे लेके आएँ और इस तरीके से SIDHASANA लगा के बैठ जाएं। ये तो रही प्रारंभिक लेवल की बात। अगर आपको इसी को अच्छा करना है और ठीक करना है तो कैसे किया जा सकता है? तो इसमें आपको सीधे पैर की एड़ी को ऊपर लेके आना है और पहले शुरुआत में आपको इसको यहाँ फंसाना है, ठीक है, और अपने नीचे वाले पंजे को आपकी नीचे वाली काफ, उल्टे पैर की काफ पे, सीधे पैर की काफ पे फंसा देना है। तो ये एक तरीका हो गया SIDHASANA लगाने का। इसको और भी अच्छा कैसे किया जाए, तो फिर आपको धीरे धीरे जब आपकी मसल्स खुलने लग जाए, आपके अपने वृषण को, अपने लिंग को अपनी सीधे पैर की एड़ी के नीचे रखना है, तो आपका लिंग दोनों एड़ियों के बीच में आ जाएगा। यहीं से आपको इस पंजे को यहाँ फंसाना है और नीचे वाले पंजे को सीधे काफ की और थाई की मसल्स के बीच में फंसाना है। तो ये आपका SIDHASANA लग गया पूर्ण रूप से। आप इसमें थोड़ा तकलीफ होगी शुरुआत में बैठने में, आप धीरे धीरे लेवल के हिसाब से अगर आगे बढ़ेंगे तो आपको SIDHASANA आसानी से आ जाएगा। और SIDHASANA में सिद्ध योगियों का आसन है, सिद्ध लोग इसमें बैठते हैं, तो इसकी एक उपलब्धि ये भी है कि इससे वैराग्य आता है। तो BRHAMCHARYA का पालन करने वाले लोगों के लिए ये बहुत सहायक होता है। तो थोड़ा थोड़ा आप इसमें बैठ सकते हो। अगर आप गृहस्थ में हो तो ज़्यादा ना करें, थोड़ा थोड़ा करें, इसके उपयोग, इसके लाभ को प्राप्त करें, क्योंकि इससे वैराग्य आता है। तो गृहस्थ में वैराग्य अगर होगा, ठीक है, तो आप थोड़ा थोड़ा करें, दस पंद्रह मिनट रोज इस आसन में बैठें, जिससे कि आपको इसकी जो लाभ है वो उचित रूप से मिलता रहे। जय श्री राधे।